इस सप्ता मेश राशी के जात्कों को किसी परिशानी का समधान मिल सकता है। कोई शिप समचार मिल सकता है। इस सप्ता मेश राशी के जात्कों की सीहत में सुधार होगा। कारिशेत्र में इस्थतियां अच्छी बनी रहेंगी। कारिशेत्र में आपको कुछ अच्छी तथा नई लाव मिल सकते हैं। आपका पारिवारिक तथा वैवाहिक जीवन भी अच्छा रहेगा। धन का लाव अच्छा होगा तथा धन सम्मंदी समस्या दूर होगी। प्रेम प्रसंग के मामलों में सफलता मिल सकती है। इस सप्ता करकराशी के जात्कों को मानसिक रूप से सुकून महसूस हो सकता है। कामकास को लेकर दौर भाग बनी रह सकती है। इस सप्ता कारियों को लेकर यात्रा का प्रोग्राम बन सकता है। इस सप्ता आप अपने शौक मोस के साधनों पर धन का खर्च कर सकते हैं। नौकरी वर्प को पदलाब तथा नई कारियों के जिन्नदारी मिल सकते हैं। धन का लाब होगा, आप अपने प्रयास जारी रखें। जीवन साथी से तालमील बनाई रखें। इस सब्ता सिंगराशी के जात्कों की समस्याई कुछ कम हो सकते हैं। धन को लेकर चल रही दिक्कतों में आपको आराम मिल सकता है। आपकी आर्थे की स्थती में वृत्थी हो सकती है, जीवन साथी का सहयोग आपको मिलेगा, तथा उनको अपनी कारिशेत्र में लाब भी मिल सकता है। सब्धा की मध्य में सेहत सम्मंधी दिक्कते हो सकते हैं, धन का खर्च भी हो सकता है, छात्र वर्ग को अच्छा लाब में सकता है. इस सब्धा कन्याराशी के जात्रों की कामकाज में स्थती बहुत अच्छी बनी रहेगी, उच्च अधिकारियों के साथ आपका तालमेल अच्छा बना रहेगा, नौकरी वर्ग को इस सब्धा कुछ अच्छी फल प्राप्त हो सकते हैं, धनलाब के लिए किये जा रहे प्रया स्पून होती नजर आएंगे, इस सब्धा जीवन साथी तधा प्रेमी के प्रतिया आपका प्रेम भाव बढ़ सकता है, सेहत सम्मंदी समस्याएं आपको परिशान कर सकती हैं, इस सब्धा तुलाराशी के जात्कों को कारेशेत्र में परिश्रम अधिक करना पड़ सकता है, धन से जुड़े मामलों में इस सब्धा आपको लाव मिल सकता है, चात्रों के लिए ये सब्धा अच्छे लाव दे सकता है, अते उच्छत लाव ले, संतान के साथ आपका सामंज़स से अच्छा बना रहेगा, वैपार से जुड़े जात्कों को लाव मिल सकता है, जीवन स प्रफाथी का सहयोग आपको मिलेगा भागी का सहयोग इस सप्ता आपको लाब तताकारिओं में सफलता दिलाएगा इस सप्ता वृष्चिकराशी के जातकों की सभी कार्य पूर्ण होंगे कारी शेत्र में काम का बूच कम बना रह सकता है इस सब्ता आपकी सुक्स विधाओं में वृध्धी हो सकती है, इस सब्ता आपको अनिशोतो द्वारा धनलाग की प्राप्ती के योग पन सकते हैं सुआस्त के लिहाज से देखा जाए तो चल रही कोई पुरानी बिमारी में राहत प्राप्त हो सकती है नौकरी से सम्मंदित नए विकल्प सामने आ सकते हैं, छात्रों के लिए ये सब्ता अच्छा रहने वाला है इस सब्ता धनुराशी के जात्कों का कारियों को लेकर आत्मविश्वास अच्छा बना रहेगा कारिशेत्र में आपको अच्छे अफसर प्राप्त हो सकते हैं, इस सब्ता आपके वैपार में रित्थी हो सकती है जीवन्साथी का सहयोग मिले का तथा उन से लाब भी मिल सकता है संतान के साथ समय व्यतीत करेंगे तथा च्छात्रों के लिए सब्ता लाप देगा सब्दा का अंतिम भाग आपको धन का लाब दे सकता है परिजनों के साथ प्रेम बनाई रखें इस सब्दा मकर राशी के जात्कों को धनलाब की प्राप्ती मिल सकते हैं इस सब्दा आपका पारिवारिक जीवन अच्छा बना रहेगा कारिशीत्र में इस सप्ता काम की अधिक्ता बनी रह सकती है जीवन साथी की सेहत को लेकर परिशान हो सकते हैं नौकरी कर रहे जातकों को कारियों को लेकर परिस्थतियां उनके मन मताबिक बनी रह सकती है धार्मिक कारियों में भागेदारी बढ़ सकती है छात्रवर्ग के लिए सब्ता मिले चुले फल देने वाला रहेगा इस सब्ता कुम्भराशी के जात्कों की सुक्सविधाओं में वृध्धी होगी इस सब्ता नौकरी और वैपार में भागे का साथ बना रहेगा कारिशीतर में अधिकारियों से मदद मल सकती है धनलाब के योग इस सब्ता बने रहेंगे इस सब्ता आपकी आई तथामान सम्मान में वृध्धी हो सकती है पर जनों के साथ समय अच्छा वैतीत हो सकता है वैवाहिक जीवन में अगर किसी तरह की परिशानी चल रही है तो वो समाप्त हो सकती है इस सब्ता मेन राशी के जात्वों की कामकाज केश सिलसले में यात्रा की योग बन सकते हैं कारिशेत्र में इस्थती अच्छी बनी रहेगी इस सब्ता आपके दैनिक सुखों में वृत्थी हो सकती है संतान के साथ मन मुटाओ को सकता है जीवन साथी के प्रती आपका लगाओ बढ़ सकता है इस सब्ता क्रोध तथा जिद्धी स्वभाव से बचें अच्छा रहेगा सब्ता के अंतिम भाग में आपको धन लाग तथा कोई शुप समचार मिल सकता है खान पान का ध्यान रखें